ये अडानी के नौकर हैं, अडानी के नौकरों से हम लोग नहीं डरते देखे मानी सरवोची नेयले का क्या नेड़े आता है उसके लिए प्रतीच्छा करेंगे लेकिन जो कल हमारे वकीलों ने दलील रखी सीबी आई के कोर्ट में उसका कोई जवाब सीबी आई के पास नहीं था मनीस सिसौदिया को फरजी बेबुनियाद फसाये गया है 14 घंटे उनके घर पे चापे मारी की कुछ नहीं मिला गाउं में चापे मारी की कुछ नहीं मिला दफ्तर में चापे मारी की, कुछ नहीं मिला, बैंक का लॉकर चेक किया, कुछ नहीं मिला, कहते दस अजार करोन का रिस्वत खा लिया, अरे बही कुछ तो मिलता, कोई तो आधार होता, आपके आरोप का, तो भाजपाई सिर्फ एक बैस की भावना से, उनके, उनको बदनाम करने के लिए, ये करवाई कर रहा है, ये मोदी सरकार के करवाई है, ये सीबिया के करवाई नहीं है, ये तो मोदी जो कहते हैं सीबिया को वही करती हैं सीबिया, तो इसलिए, आज अरविंद केजरिवाल क ये सरकार की लोगप्रियता से, उनके सिक्षा मॉडल से, मनिस्स सौधिया ने जो लाखों बच्चों के लिए काम किया उसके कारण से, परेशान होके ये कारवई की गई है, तो इसलिए देखे, पूरी उम्मीद है और आने दीजे, फैसला आने दीजे, भई ये जो शराब न पूस्ताच करो, उनके भी फाई आर करो, अगर ये फॉलिसी गलत है, तो उनसे पूस्ताच नहीं हो रही है, ये सवाल है, देखे, अभी मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि विपक्ष का कोई नेता घर के बाहर दिखे, तो आस्चर कीजिएगा, जेल में है तो को आरत की राजनीती के सबसे कायर लोग हैं, और ये अडानी के नौकर हैं, अडानी के नौकरों से हम लोग नहीं डरते, उनको कारोई करने दीजे, आल लालु यादो को समन बेजा सोचिए, वो बीमार होके, इलाज कराके, छे महीने बाद आ रहा है, उनके तुम नोटिस बे कीजे, उनको दूसरे भी काम करने दीजे, और इस देश की जाँच एजिंसियों का भी समय बरबाद मत कीजे, आप एक साथ सारे भी पक्षिये नेताओं को गिरिफतार करके जेल में डाल दीजे, छुटी हो जाए, रोज आपको कैमरा लेके दौड़ना पड़ता है, खबर चलानी पड़ती है, यहाँ पकड़ा, वहाँ नोटिस, यह वो, अरे खतम करो नबवाल, आप इस देश के महराजा हो सब को गिरिफतार करके जेल में डालो,